प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं maheshkumarvaidh और आप देख रहे हैं NJP India. आज बात करते हैं लोकसभा चुनावों की हलचल की। पहली कड़ी में बात करते हैं अलवर लोकसभा क्षेत्र की। दोस्तों, पहले नरेंद्र मोदी की गारंटी और अब की बार 400 पार का नारा, फिर एक सौ पचानवे लोकसभा सीटों पर एक साथ उम्मीदवारों की घोषणा। दूसरे राजनीतिक दल जब उहापोह में फंसे हुए दिखाई पड़ रहे हैं, वहीं भाजपा फ्रंट फुट पर आकर बैटिंग करना शुरू कर चुकी है। जिन्हें उम्मीदवार घोषित किया गया है, उन्होंने मैदान में पहुंचकर मतदाताओं से संपर्क भी शुरू कर दिया है। आज हम बात करने जा रहे हैं अलवर लोकसभा क्षेत्र से उम्मीदवार घोषित किए गए bhupender yadav के दौरे की। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन और रोजगार एवं श्रम मंत्री bhupender yadav को भाजपा ने बहुत सोच समझकर मैदान में उतारा है। उनका मुकाबला किससे होने जा रहा है, इसका सटीक जवाब तो उम्मीदवारों की घोषणा के बाद सामने आएगा, लेकिन ऐसी संभावना है कि या तो पूर्व सांसद भंवर जितेंद्र सिंह, पूर्व सांसद डॉक्टर करण सिंह यादव या मुंडावर के विधायक ललित यादव को कांग्रेस चुनाव मैदान में उतार सकती है। इसके अलावा भी कोई नया चेहरा आ सकता है। फिलहाल मुकाबला करने वाले पहलवानों के मैदान में आने तक तो यही सवाल अहम है कि bhupender yadav बनाम कौन। bhupender yadav आ चुके हैं तो पहले उनकी ही बात करेंगे। जल्दी उम्मीदवारी की घोषणा होने से मनोवैज्ञानिक बढ़त के साथ उनके साथ प्लस पॉइंट यह भी है कि कोई ऐसा दावेदार नाराज नहीं है जिसे टिकट की दौड़ में माना जा रहा हो। यहाँ के सांसद baba balaknath को भाजपा ने तिजारा से विधानसभा का चुनाव लड़वा दिया था, इसलिए उनकी दावेदारी थी ही नहीं। भूपेंद्र ने 6 मार्च को अपने चुनाव प्रचार का आगाज भी baba balaknath के विधानसभा क्षेत्र तिजारा से उनको साथ लेकर किया है। आप अपनी स्क्रीन पर उनके चुनाव प्रचार का आगाज और अंदाज दोनों देख सकते हैं। आगाज किया तिजारा विधानसभा क्षेत्र के गांव मिलकपुर भिवाड़ी में स्थित baba mohan ram मंदिर से आशीर्वाद लेकर। खोली वाले बाबा के इस मंदिर में देश के कोने-कोने से लाखों भक्त प्रतिवर्ष मन्नत मांगने पहुंचते हैं। भूपेंद्र ने पहले मंदिर दर्शन किए, मन्नत मांगी और फिर अपनी जनसंपर्क पदयात्रा का आगाज किया। अंदाज की बात करें तो पहला काम सबको साथ लेने का किया। बाबा खोली वाले के धाम पहुंचकर खुद को स्थानीय लोगों की आस्था के साथ जोड़ा। मंत्री संजय शर्मा, baba balaknath व रामहेत यादव सहित सभी को साथ बिठाकर भाजपा के कुनबे की एकता का संदेश दिया। अलवर की जनता को देवतुल्य बताकर उद्घोष किया, जन जन की यही पुकार, पूरा भारत मोदी का परिवार। जन सैलाब देखकर कहा, अब की बार 400 पार। बुधवार और बृहस्पतिवार यानी 6 और 7 मार्च की रात रणनीति के नाम रहे। अभी तक आचार संहिता की बंदिश नहीं है, इसलिए अधिकारियों से संवाद किया, अपने विभाग से संबंधित कामों की समीक्षा की। इस दौरान भिवाड़ी में NJP India से भी संक्षिप्त बात की। आप सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा। नमस्कार दोस्तों, मेरे साथ आज मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री bhupender yadav, हाल ही में भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें अलवर लोकसभा क्षेत्र से अपना उम्मीदवार बनाया है। अभी मुकाबले में कोई खिलाड़ी इनके आया नहीं है, लेकिन इनसे जानते हैं, अलवर में आप पहली बार आ रहे हैं, आज भिवाड़ी आपका पहली बार आना हुआ है, सिंह द्वार कहलाता है अलवर जो है, तो आपका प्रवेश मार्ग पर आपको टिकट दिए, बहुत महत्वपूर्ण जगह मानी जाती है। bhupender yadav का क्या सोचना है, किन इश्यूज को लेकर के आप मैदान में उतरे हैं?
नहीं, सबसे पहले तो टिकट मिलने पे मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का आभार व्यक्त करता हूँ। पार्टी के शीर्ष नेतृत्व नड्डा जी, अमित शाह जी का आभार व्यक्त करता हूँ। राजस्थान के हमारे नेतृत्व भजनलाल जी का आभार व्यक्त करता हूँ और विशेष रूप से अलवर के हमारे लंबे समय से जिन साथी कार्यकर्ताओं के साथ मैं काम कर रहा हूँ, उन्होंने जिस गर्मजोशी और आत्मीयता के साथ मेरा स्वागत किया है। और शुरुआत करने से पहले कोई कार्यक्रम नहीं था कि baba mohan ram का श्रद्धा स्थल है, सब लोग यहाँ पर आते हैं, तो मैंने कहा सबसे पहले अलवर संतों की तप स्थली है। एक संयोग है कि मेरे से पहले जो दोनों सांसद थे, दोनों शुरुआत, और मेरे से पहले दोनों सांसद सन्यासी थे, तो अलवर में उनको नमन करके और अब पार्टी अलवर केंद्र में जाऊंगा और पार्टी कार्यालय पे पहले संगठनात्मक कार्यकर्ताओं से बैठ के चुनाव की रणनीति पर चर्चा करूंगा।
बाबा को नमन करके शुरुआत। जी जी जी। दो बड़े इश्यू हैं, मैं आपका दृष्टिकोण जानना चाहता हूं। एक तो ईआरसीपी, जिसको अभी भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हमने सोल्व कर दिया है। दूसरा इश्यू लोकल है, वो जो आप जिस जगह बैठे हैं यहाँ का और हरियाणा का दूषित पानी को लेकर के बहुत लंबा इश्यू है। दोनों इश्यूज, अब तो यहाँ भी आपकी सरकार है, वहाँ भी आपकी सरकार है। baba balaknath से भी हमारी पहले एक बार इंटरव्यू में बात हुई थी। इसका समाधान, इसका रोड मैप पे कुछ आप तक बातें पहुंची होगी, कुछ आपके पास है दोनों इश्यू का। ईआरसीपी कब तक क्या है अभी उसका स्वरूप, और इस प्रदूषित पानी की निकासी को लेकर क्या दृष्टिकोण है?
दोनों का समाधान करेंगे। दृष्टिकोण तो हमारा सकारात्मक है।
जी जी।
आज आए हैं, चुनाव होगा, सबसे मिलके दोनों सरकारों के चुनाव के बाद बैठकर विषयों का समाधान करेंगे।
धन्यवाद, आपने समय दिया। लंबी बातें फिर कभी बैठ करके करेंगे, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं अलवर लोकसभा की राजनीतिक तस्वीर की और bhupender yadav के सामने आने वाली चुनौतियों की। अलवर जिले में कुल ग्यारह विधानसभा सीटें हैं। इनमें अलवर लोकसभा क्षेत्र में कुल आठ विधानसभा सीटें हैं। आठ में से तीन सीटें तिजारा, बहरोड और अलवर शहर जहां भाजपा के कब्जे में हैं, वहीं किशनगढ़ बास, मुंडावर, रामगढ़, राजगढ़, लक्ष्मणगढ़ व अलवर ग्रामीण सहित कुल पाँच सीटों पर कांग्रेस का कब्जा है। यही सबसे बड़ी चुनौती है। विपक्ष के नेता टीकाराम जूली ग्रामीण अलवर ग्रामीण का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। भाजपा को बीते विधानसभा चुनाव में इन आठ विधानसभा सीटों में लगभग छः लाख वोट मिले, जबकि कांग्रेस को लगभग सात लाख पच्चीस हजार वोट मिले। मतदाताओं ने अगर दो महीने पहले की तरह वोटिंग की तो भाजपा की चिंता बढ़ेगी, लेकिन चीज़ों को इस तरह से देखना सच से मुंह मोड़ने जैसा होगा। धुरंधर राजनीतिज्ञ और समीक्षक भी इस बात को मानते हैं कि लोकसभा चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम और काम के साथ साथ राम मंदिर जैसे मुद्दों पर होने जा रहा है। आस्था और भावना से जुड़े उन मुद्दों की काट फिलहाल फूट का सामना कर रही कांग्रेस के पास नहीं दिख रही है। अगर वर्ष 2014 और 2019 के लोकसभा और इस अवधि के दौरान हुए विधानसभा चुनाव के पैटर्न को देखें तो विधानसभाओं में कांग्रेस को वोट करने वाले लाखों मतदाता लोकसभा में भाजपा को वोट करते रहे हैं। bhupender yadav के लिए सबसे बड़ी उम्मीद यही है और यह उम्मीद अभी तक तो मतदाताओं के सिर चढ़कर बोल रही है। राहुल गांधी कितने ही समझदार हों, लेकिन भाजपा के प्रचार तंत्र ने मोदी के मुकाबले उनका कद बौना किया हुआ है। भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से अधिक आक्रामक होकर राहुल गांधी ने छवि बदलने का प्रयास बेशक किया हो, लेकिन अलवर जिले में अभी भी मोदी का जलवा है। हाँ, अशोक गहलोत और सचिन पायलट जैसे नेताओं ने मिलकर मैदान संभाल लिया तो मुकाबला कड़ा होगा। राजस्थान में कांग्रेस की उम्मीद वसुंधरा राजे सिंधिया जैसी दिग्गज भाजपा नेता की नाराजगी पर भी टिकी है, लेकिन अलवर लोकसभा चुनाव में एक ही नाम सबसे प्रभावशाली नजर आ रहा है, वह नाम है नरेंद्र मोदी। मोदी का नाम bhupender yadav को वोटों का बड़ा इनाम दे सकता है। हमारा यह भी मानना है कि हरियाणा भाजपा से भी bhupender yadav को काफ़ी हद तक मदद मिलेगी। हरियाणा से अहिरवाल के नेता rao narbir सिंह व उनके कई शुभचिंतक भी चुनाव प्रचार के शुभारंभ के समय मौजूद थे। अलवर के बारे में आज इतना ही। अन्य उम्मीदवारों की घोषणा होने पर एक बार फिर आपके बीच पहुंचेंगे। नमस्कार।